कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे ज़रूरी है सही कोच कहुंगा चुनिये CGPSC पात्षाला क्लासेज को और करे अपने CGPSC अन्व्यापम का सपना साकार डाउनलोड डियांग नाउ हलो इस्ट्ट्ट में धिकल कुमार एक फिर आप सब्सक्राइब करता हूं आपके अपने यूट्टूब चाहरा CGPSC पात्षाला में कोच्ट्ट आते हैं आपके एकनोमिक सर्वे से तो मैक्सिमम टाइम पॉस्पिलिटे यही रहती है कि आकड़े जो है यह इस्थिर कीमतों से आते हैं ठीक है तो आप भी सबसे पहले इस्थिर कीमतों के आकड़ों को ज्यादा फोकस करके पढ़िएगा ठीक कई बर कोश्च कोश्ट्ट में मेंशन ही नहीं रहता उस समय आपको अज्यूम करना पड़ता है कि जो सामने कोश्ट्ट आया है वो इस्थिर कीमतों के आकड़े पूछ रहा है ठीक है तो देखिए इस्थिर कीमतों पर वानिकी छेतर का GSDP में भागी दारी 2021-22 इस्थिर कीमत पर है आपक ठीक है ये जो आपको वानिकी का ये जो परसंटेज वाला आकड़ा है इस्थिर कीमत पर GSDP में वानिकी छेतर का योगदान 2.74% कोश्टन बन सकता है देखिए हम जो है आपके इस अध्याय आठ वानिकी रिपोर्ट में में हम फोकस करेंगे भारत वन इस्थिति रिपोर् जो है ये दो साल में एक बार पब्लीश होता है ठीक है दो साल में एक बार पब्लीश होता है अभी 2021 का आकड़ा अभी 2022 में आया है अगले दो साल ये आकड़े में कोई भी किसी प्रकार का चेंज नहीं होगा यानि कि आगे आने वाले दो साल के एक्जाम में अगर फोरेश से question बनेगा तो इसे अच्छे से पढ़िएगा इसके अलावा forest report पर एक पूरा complete वीडियो बनाया गया है उसे भी थोड़ा सा अच्छे से prepare कीजेगा देखिए जो आपका YouTube में आप यहाँ पर सर्च कीजेगा देखिए यह दोनों के दोनों वीडियो को आपको अच्छे से preparation करना है यह दोनों वीडियो का कौन सा है यहाँ पर लिखेंगे isfr 2021 cgpsc e part 16 यह करके सर्च कर दीजिए देखिए यहाँ पर जो शुरू के दो है एक आपका part 1 है यह part 2 है यह भारत 1 इस्तिति report यह 36 गड़ वन इस्तिती report भारत वन इस्तिति रिपोर्ट है भारत और भारत की जो है आपके विभिन राज्यों के आकड़े इसमें बताये गए है और इसमें 36 गड़ की जीलों के आकड़े बताये गए है तो यह दोनों वीडियो को जा करके prepare कीजिएगा क्योंकि यह data change न वारा यहां रिपोर्ट जारी किया जाता है जो कि केंद्रिय परियावरंड वन एवं जलवायू परिवर्तन मंत्राल है Ministry of Environment, Forest and Climate Change इनके अंतरगत भारतिय वन सर्वेक्षन यहां रिपोर्ट जारी करती है यह रिपोर्ट दो साल में एक बार जारी होता है ठीक है दो साल में एक बार जारी होता है पिछला रिपोर्ट आया था 2019 में अभी नया रिपोर्ट आया है आपके 2021 में अगला रिपोर्ट जो रहेगा वो रहेगा आपका 2023 वाला ठीक है तो यह है आपका भारतिय वन इस्तिती रिपोर्ट जारी हुआ है तो वो कौन से नंबर का संस्क्राइन है 17 नंबर का है 17 नंबर का है यह द्वी वार्सिक रिपोर्ट है इसकी शुरुवात हुई थी वर्ष 1987 से 1987 से यह report जारी होता आ रहा है वरतिमान में अगर पूछा जाए कि केंद्रियवनमंत्री या आपके वनविभाग के कैबिनेट मंत्री कौन है तो वो है श्री भूपेंद्र यादो श्री भूपेंद्र यादो वरतमान में केंदर सरकार में इस वन विभाग के या इस ministry के मंत्री है cabinet मंत्री है अगर प्रशने पूछा जाएगा कि 36 गड़ के वन मंत्री कौन है वरतमान में करके तो याद रखेगा 36 गड़ के वरतमान में वन मंत्री है मोहमत अकबर कौन है मोहमत अकबर ठीक है यह तो हो गया कुछ basic questions next देखिए अब यहां पर आकड़ों पर ध्यान दीजेगा, सबसे पहले हम भारत के रिपोर्ट पर चर्चा करेंगे, उसके बाद फिर हम 36 गड़ के जीलों पर चर्चा करेंगे, देखिए, भारत का जो भागोलिक छेत्रफल है, वो है 327,263 वर्ग किलोमीटर, जिसमें वनावरन है, भारत मे 3748 वर्ग किलोमीटर, अगर यह दोनों को एड़ कर दे, तो वनावरन प्लस रिक्षावरन है, 8,9537 वर्ग किलोमीटर, ठीक, अगर हम इसके परसेंटेज पर बात करें, तो भारत का जो भारत के कुल भागोलिक छेत्रफल का 21.71 परसेंट है, यानि कि भारत को भागोलिक छे सेकेंडर, ट्रीकवर, भारत के कुल भागोलिक छेत्रफल का 2.91 परसेंट ट्रीकवर है, यानि कि वर्ग्षावरन है, भारत के आपका 32,82 वर्ग किलोमीटर में से 2.91 परसेंट एरिया में वर्ग्षावरन यानि कि ट्रीकवर है, अगर वनावरन और वर्ग्षावरन दोनो के रिपोर्ट में भारत के वनावरण में विद्धी दर्ज की गई है 1540 वर्ग किलोमेटर यानी कि पिछले रिपोर्ट की तुल्ला में भारत के forest cover में increment हुआ है वृध्धी हुआ है कितना 1540 कुलोमेटर का जबकि भारत के विक्शावरण में विद्धी हुआ है 721 वर्ग किलोमेटर का पिछले रिपोर्ट की तुलना में अगर वनावरण और विक्षावरण दोनों का अगर हम comparison करें तो यहाँ पर वृद्धी दर्ज की गई है 2261 वर्ग किलोमेटर की अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको चेत्र जहां पर बहुत सारे पेड़ पौध है उसे जंगल कहेंगे ठीक है एक common person के तरब से यही जवाब मिलता है कि जंगल का मतलब क्या होता है एक ऐसा area जहां पर बहुत सारे पेड़ पौध है घने पेड़ पौध है उसे जंगल कहा जाता है तो पेड़ पोदे हैं, उसे जंगल कह रहे है, लेकिन यहाँ पर वनावरण भी mention हो रहा है, यहाँ पर विक्षावरण भी mention हो रहा है, अब यह है क्या, वनावरण क्या है, विक्षावरण क्या है, इसे समझ लीजिए, देखिए, इसे तो मैंने वो forest report में भी बताया है, लेक विक्षावरण, जिसे कहा जाता है, इंगलिश में tree cover, ठीक है, tree cover, वनावरण और आपका विक्षावरण, अब इसमें difference क्या है, वनावरण इसमें भी पेड़ पोदे है, विक्षावरण इसमें भी पेड़ पोदे है, अब दोने में difference क्या है, यह समझ लीजिए, यह एक word डिपेंड करता है जो है आपका tree canopy density, tree canopy density याने कि हिंदी में इसे कहा जाता है व्रिक्षो का सघन मंदपाकार आवरण, व्रिक्षो का सघन मंदपाकार आवरण, ठीक है, tree canopy density डिसाइड करता है कि कौन से पेड़ पौधे व्रिक्षावरण के अंतरकत काउंट होंगे और कौन से पेड़ पौधे वनावरण के अंतरकत काउंट होंगे, जिसे कि मान लिजिए ये एक land area है, एक भूभाग है जिसका सर्वे हो रहा है, इस भूभागत में मान लिजिए total 25% area, 25% cool land area के 25% area में व्रिक्षो का सघन मंदपा कार आवरण है, व्रिक्षो का सघन मंदपा कार आवरण का मतलब जैसे कि आप अगर dense forest देखे होंगे, घने जंगल देखे होंगे, तो वहाँ पर जो है काफी उचे-उचे पेड़ होते हैं, और उनकी साखाएं फैली होती है, जो कि एक मंदप का शेप धारण कर लेते हैं, मंदप का मतलब समझ रहे की नहीं, जैसे कि साधी व्रिक्षो के जो साखाएं हैं वो इतनी फैली रहती है, कि वो सघन मंदपा कार आवरण का रूप धारण कर लेती है, याने कि dense forest यहाँ पर व्रिक्ष जो है, एकदम पा लेंड एरिया है, जिसका सर्वे हो रहा है, उसके कुल भू भाग में से 25% एरिया में व्रिक्षो का सघन मंदपा कार आवरण हैं, जबकि यह दूसरा लेंड एरिया है, इसका भी सर्वे हो रहा है, जिसके कुल भू भाग में से मात्र 5% एरिया में व्रिक्षो का सघन मंद पाकार आवरण 10 प्रतीशत से अधिक, 10 प्रतीशत से अधिक या एक हेक्टेर से अधिक 6 त्रफल में विस्त्रित है, तो उसे आपका उस व्रिक्षो के आवरण को वनावरण के अंतरगत काउंट किया जाएगा, याने कि जिस भूभाग का सरवे हो रहा है, उस भूभाग में अगर उस भूभाग के कुल लेंड एरिया का, जितना एरिया का सरवे हो रहा है, अगर उसके 10 प्रतीशत से अधिक छेत्र में व्रिक्षो का सगन मंदपाकार आवरण है, तो उसे वनावरण के अंतरगत काउंट किया जाता है जब कि अगर ये जो आपका व्रिक्षो का सघन मंदपाकार आवरण भू भाग के 10 प्रतीशत से कम या फिर आपका 1 हेक्टेर से कम भूमी पर है तो वो आपके व्रिक्षावरण के अंतरगत काउंट होता है तो ये होता है आपका वनावरण और व्रिक्षावरण ठीक है वनावरण और व्रिक्षावरण तो देखें वन का मतलब तो सब के दिमाग में यही रहता है कि पेड़ पौधे मतलब जंगल है लेकिन ऐसा नहीं होता पेड़ पौधे का पेड़ पौधे में भी जो है इसे इसे केटेक्राइज किया गया है अगर दस प्रतिशत से अधिक या एक हेक्टेर से अधिक भूभाग पर अगर वित्रीत है तो वनावरण के अंतरगत काउंट होगा अगर दस प्रतिशत से कम या एक हेक्टेर से कम भूमी पर है तो व अभी लिखीत 1 छेत्र, ठीक है, क्या कहा जाता है, अभी लिखीत 1 छेत्र, यह जो आपका अभी लिखीत 1 छेत्र है, यह State Government, State Government के डाटा होते हैं, याने कि Government के द्वारा, अगर किसी भुभाग को, अगर Forest Area घोशित कर दिया गया, याने कि किसी नियम, कानून, अधिनियम के त अभी लिखीत 1 छेत्र, रिकॉर्डड फॉरेस्ट एरिया कहलाता है, भले ही वहाँ में पेड़ पौधे मौझूद हो या ना हो, जैसे कि आपका उक्मान लीजे कोई आपका नैशनल पार्क, या फिर आपका कोई आपका अभ्यारन्या, या बायो इस्पेर रिजर्वा, उ लेकिन उतना पूरा एरिया को वो फॉरेस्ट एरिया घोचित कर देते हैं, ठीक है, तो यह थोड़ा सा अलग हो जाता है, अभी लिखीत 1 छेत्र, जिसे ISFR रिपोर्ट वाले वीडियो में जाकर कि उसे अच्छे से पढ़ लीजेगा, पूरा डेफिनेशन उसमें बताया ग सेकेंड नंबर पर है आपका अरुनाचल प्रदेश लगबग 66,000 वर के साथ, और थर्ड नंबर पर है आपका 36 गड़ लगबग 55,000 वर के साथ, एगजेक डाटा याद कर सकते हैं, बहुत बढ़िया है, नहीं याद कर सकते, तो सीधा याद कीजिए 17, 665 MP, AP, CG, मध्यप् प्रतिशत का मतलब क्या होता है कुल भू भाग के कितने एरिया में आपका वनावरन है ठीक है इसका मतलब देखिए जैसे कि आपका मिजोरम मिजोरम का जो कुल आपका लैंड एरिया है कुल जो उसका भूगोलिक छेत्रफल है उसमें से 84.5 तीन प्रतिशत एरिया में आपका वनावरन यानिकी फॉरिस्ट कवर है 84% एरिया बहुत बड़ा डाटा है ठीक है तो प्रतिशत के अधर पर अगर हम वनावरन की बात करें तो पहले नंबर पर है आपका मिजोरम सेकेंड नंबर पर है अरुनाचल प्रतिश के कुल भूभाग का यानि कुल भौगोलिक छेत्रफल का 79.33% एरिया ये 79.33% एरिया में आपका वनावरन है और थर्ड नंबर पर है आपका मिघाल है मिघाल है कि एक कुल भूभाग के 76% एरिया में आपका वनावरन है तो प्रतिशत के अधाय पर टॉप थरी कौन कौन से है एक है आपका मिजोरम सेकेंड में अरुनाचल प्रतिश और थर्ड नंबर पर है आपका मिघाल है अरुनाचल प्रतिश चेत्रफल और आपका प्रत चृतिषत कि बात करें तो उसमें आपका लक्ष दीव है ये केंदर शाशित प्रदेशों के आधार पर ये डाटा है और नीचे आपके केंदर शाशित प्रदेशों के आकड़े बताए गए है ठएक इसे घवर कीज़ेगा नेश्ट देखिए नेश्ट है आपका वंच्हेत् में वनावरण में जो वृद्धी हुआ है उसमें से सरवाधिक वृद्धी किस राज्य में हुआ है ये आकड़े वो बता रहा है जैसे कि अगर इन दो सालों के हम बात करें तो सरवाधिक जो आपके वनावरण में वृद्धी हुई है वो हुई है आपके आंध्र प्रदेश की विद्धी दर्ज की गई है वनावरण में जो की सरवाधिक है प्रश्ण पूछा जाएगा कि ISFR या भारती वन इस्थिधी रिपोर्ट 2021 के अनुसार निम्न लिखित में से किस राज्य के वनावरण में पिछली रिपोर्ट की तुलना में सरवाधिक विद्धी या सरवाध आधिक बढ़ोत्री दर्ज की गई है तो वो आएगा आपका आंध्रप्रदेश कोश्चन क्या पूछा जा रहा है इस्टेटमेंट पढ़ करके एंसर अटेम्ट करना है ठीक है तो 647 वर्ग किलोमेटर की विद्धी के साथ आंध्रप्रदेश पहले नंबर पर है प्रतीश ये वाला आकड़ा याद करना है ठीक है maximum possibility इसी से बनता है question बनने का बाकि top 3 state को तो आपको याद करना ही होगा ठीक है अगर हम 36 गड़ की बात करें 36 गड़ में इन 2 सालों में 36 गड़ में 106 वर्ग किलोमेटर की विद्धी दर्ज की गई है याने कि पिछले रिपोर्ट की तुलना में 0.19% वर्णावरण में विद्धी दर्ज हुई है पिछले रिपोर्ट की तुलना में और वर्णावरण के मामले में ये जो आपका विद्धी हुआ है ठीक है ये जो विद्धी हुआ है जो अभी हमें ये rank देख रहा है इस विद्धी के मामले में हमारा 36 पर दर्ज चिकी गई है यह आपका अरुणाचल प्रदेश अगर आप ध्यान देंगे तो अरुणाचल प्रदेश जो है अरुणाचल प्रदेश आपकी प्रतीशत और छेत्रफ दोनों में जो है आपके सेकेंड पोजिशन पर है लेकिन यहां पर देखिए इस अरुनाचल प्रदेश में माइनस आपका माइनस 257 यानि की रिन 257 वर्ग किलोमेटर की कमी दर्ज की गई है यह सरवाधी कमी दर्ज की गई है आपके अरुनाचल प्रदेश राज्य में तो यह थोड़ा सा कोशन थोड़ा देख के अटेम्ट कीजेगा ठीक है अब भारत में अगर हम कुल व्रिक्षावरण की बात करें तो भारत में कुल व्रिक्षावरण है 95748 वर्ग किलोमेटर जो की भारत के कुल भागोलिक छेत्रफल का 2.91 परसेंट एरिया आपके ट्री कवर है यानि की व्रिक्षावरण है ठीक है अगर हम इसे व्रिद्धी की बात करें तो 721 वर्ग किलोमेटर की ठीक है, अगर हम व्रिक्षावरण की बात करें, व्रिक्षावरण क्या होता है, बता चुका हूँ, ट्रीकनपी डेंसिटी की उपर डिपेंड करता है, अगर भू भाग के, जिस किसी लैंड एरिया का अगर सर्वे हो रहा है, उसके कुल भू भाग के, अगर 10 प्रतिशत से अ अगर उससे कम है तो व्रिक्षावरण के मामले में सरवाधिक व्रिक्षावरण है आपके महराष्ट में यह आकड़े को आप याद करते हो चलिएगा लगभग 12,000 वर्ग किलोमेटर सेकंड नमबर पर राजस्थान देखिए राजस्थान जिसे हम पूरा मरुस्थल मानते है यहाँ पर व्रिक्षावरण सरवाधिक है जोकि है लगभग 8,700 वर्ग किलोमेटर के आसपास और मद्य प्रदे से थर्ड पोजिशन पर 8,054 वर्ग किलोमेटर के आसपास ठीक है तो हमारे 36 गड़ के कुल भागोलिक छेत्रफल में से आपका 3.96 परसेंट एरिया में व्रिक्षावरण है व्रिक्षावरण याने की ट्री कवर है हमारे 36 गड़ व्रिक्षावरण के मामले में देश में तीसरे इस्थान पर है ठीक है तो देखे यहाँ पर क्लासिफाइड करत संुद्र का तो समुद्र का तटवर्थी एरिया है समुद्र का तटवर्ती एरिया वहां पर आपके पेढ़ पौध जो उगे होते जो वहां का यह बड़े है वहां के तटवर्ती Пока बांधे रखती है और यह मैंगो फॉरेश्ट काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्यों कि यह जो आपका मैंगो फॉरेश्ट जो की समुद्र के तट वर्ती एरिया में है यह बड़े बड़े जो आपके तुफान आते हैं समुद्र में या जो आपके ज्वारभाटा जो आते है या जो सुनामी आते है उससे तटो की रक्षा करते है चुकि ये मिट्टी को जो है कॉर्णर में बांधे रखते है ये जो आपके देखे मैंग्रो वन का सबसे अगर साथार सबसे में हम बात करें तो खारे पानी में उगने वाले पेड़ पौधे समुद्र किनारे ठीक है इसका सबसे बेश्ट एक्जामपल है आपका सुन्दरवन याद है की नी आप भारत की भोगले पढ़े होंगे सुन्दरवन ठीक है सेकेंड नमबर पर है गुजरात और थर्ड नमबर पर है आपका अंड़मान निकोवार सबसे बड़ा मैंग्रो फोरेष्ट कहां पूछा जाए तो पश्चिम बंगाल में 213 वर्ग किलोमेटर के आसपास सेकेंड नमबर पर है आपका गुजरात में लगभग 10 का डिफरेंस यहां पर दिख रहा है ठीक है माइनस 10 करेंगे तो 1100 वर्ग किलोमेटर के आसपास और थर्ड नमबर पर है 616 वर्ग किलोमेटर करता है आपका पश्चिम बंगाल जबकि गुजरात जो है भारत के कुल मेंगरो फॉरेष्ट का 23.54 परसंट ऑक्क्यूपाई करता है गुजरात और आपका अंडबान निकोबार है आपका 12.34 परसंट तो परसेंटेज भी याद रखिएगा बेसिक कोशन क्या पाया बन सकत इसे कि भारत में जो आपका छेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा मेंगरो वन की राज्य में इस्तित है तो वो है आपका पश्चिम बंगाल ठीक है नेक्स्ट है आपका कारबन इस्टॉक इस पर भी हम डिसकस कर चुके है आपके फॉरेष्ट रिपोर्ट में लेकिन में कुल कारबन इस्टॉक में 79.4 मिलियन टन की वृद्धी दर्ज होई है कारबन इस्टॉक में वार्षिक वृद्धी 39.7 मिलियन टन है अब कारबन इस्टॉक क्या होता है जैसे कि जो भी आपके पेड़ पौद है जो आपका लैंड एरिया है जमीन जमीन की नीचे जमीन के जड़ आपके जो व्रिक्षों के जड़ व्रिक्षों के तना व्रिक्षों की पतिया जमीन में रहने वाले जो आपके सुक्ष में जिव जन्त हो यह सभी कारबनी स्टॉक के अंतरगत काउंट होते हैं उसको देखें यह कारबनी स्टॉक को मैं यहां डिटेल में डिसकस न repeat करने से कोई मतलब नहीं तो वहाँ पर जा करके इसे देखिएगा कि carbon stock होता क्या है बकाया diagram के साथ वहाँ पर मौझूद है ठीक है सरवाधी carbon stock सरवाधी carbon stock वाले अगर हम राज्यों की बात करें तो पहले नमबर पर है अरुनाचल प्रदेश सेकेंड नमबर पर है मद्य प्रदेश और थर्ड नमबर पर है आपका 36 गार देखिए carbon stock इसलिए हमको पढ़ना जरूरी है क्योंकि carbon stock के मामले में हमारा 36 गार थर्ड पोजिशन पर है देश में ठीक है यह जो आपके अरुनाचल प्रदेश है कि हमारा 36 गार जो है यह carbon stock के मामले में देश में तिसरे इस्थान पर है 36 गार में देश के कुल carbon stock का 6.89% ठीक है 6.89% कार्बन इस्टॉक 36 गार में मौजूद है जो की 1820 मिलियन टन CO2 समतुल्य कर सकता है CO2 समतुल्य कर सकता है जैसे कि मानों की स्वसंक्रिया में हम CO2 छोड़ते है और carbon dioxide छोड़ते है और oxygen ग्रहन करते है और पेड़ पौधे जश्ट इसका उल्टा करते है हमारे पास लगभग इतना बड़ा forest area है यानि कि इतने सारे आपके वनावरन मौजूद है जो की लगभग 496 मिलियन टन 496 मिलियन टन जो है CO2 समतुल्य करने की छमता रखते है ठीक है 496 मिलियन टन CO2 यानि की carbon dioxide को neutralize यानि की आपका समतुल्य करने की छमता रखते है आज का जो आधुनिक्ता का यूग है बहुत सारे आपके industry यहाँ पर स्थापित हो रहे बहुत से आपके industry यानि की बहुत से उद्ध्यों की स्थापित हो रहे उनके द्वारा भी carbon emit किया जाता है यानि की carbon मुक्त किया जाता है ठीक है तो उन carbon को आउशोशित करने की जो चमता रखते है यह है आपके carbon stock ठीक है जा करके इसका detailed video देखेगा उस video में आईए सेफर रिपोर्ट में अब देखेए 36 गड़ में अगर हम वनू की स्थिती की बात करें तो छत्यड़ भागुलिक शेत्रफल है एक पैतिस एक ब्यानबे वर्ग किलोमेटर अगर वनावरण की बात करें वनावरण का मतलब forest cover वनावरण है 36 गड़ में 55,717 वर्ग किलोमेटर जो कि 36 गड़ के कुल भागुलिक शेत्रफल का 41.21 परसेंट एरिया कवर करता है ठीक है यह percentage important है इस percentage से प्रशन आता है छत्यड़ कुल भागुलिक शेत्रफल का कितना प्रतीशत एरिया वनावरण है पूछा जाए तो वो है 41 यानि कि 41.21 प्रतीशत अगर हम वन शेत्र की बात करें देखे यह जो आपका वन शेत्र है न यह आपका recorded forest area है यह recorded forest area इस forest cover से जनरली ज़ादा ही होता है यह कितना है 69,816 वर्ग किलोमेटर जो कि हमारे 36 गड के कुल भोगोली शेत्रफल का 44.25% area cover करता है अब देखे जसे कि मैंने आपको बताया कि आपका वन शेत्र और अभी लिखित वन शेत्र दोनों में difference होता है सरकार ने अगर किसी आपका नियम कानून अधिनियम के तहट अगर किसी land area को भले ही वहाँ पेड़ पौजे नहीं है किसी land area को अगर वन शेत्र गोशित कर दिया तो वो भी government के record के हिसाब से आपका forest area ही है अब देखे इसमें और इसमें ये दोनों data में अंतर क्यों होता है ये government के record के हिसाब से रहता है और ये जो वनावरन है ये दो साल में आपका देहरादून से आपका जारी हो रहा है और ये मुख्यता satellite पर based होता है यानि कि आसमान से images लेकर के तस्वीरे खीच करके ये data publish होता है ठीक है इसमें government का record इसमें कोई matter नहीं करता ठीक तो ये one शेत्र जो है ये आपका actually में recorded forest area है जो की 36 गड़की यानि कि government के data के इसाब से चत्यड़े कुल भोगोली छेत्रफल का 44.25% area आपका recorded forest area है ठीक है लेकिन आप data लेते होगे चलेंगे ये वाला ये वाला जो है ये authentic है ठीक देखिए अगर हम व्रिक्षावरण की बात करें तो व्रिक्षावरण कितना है 5355 वर्ग किलोमेटर जो की 36 गड़की कुल भोगोली छेत्रफल का 3.96% area cover करता है देखिए भारतिय वन इस्तिती रिपोर्ट 2021 में पिछली रिपोर्ट की तुल्ला में 36 गड़के वनावरण में इसे हम देख चुके है 36 गड़के वनावरण में 106.03 वर्ग किलोमेटर की व्रिधी धर्ज की गई है याने कि पिछले रिपोर्ट की तुल्ला में 0.19% की व्रिधी हुई है हमारे 36 गड़ में जैसे कि मैंने बताया एक रिपोट आया था 2019 में इस बार का रिपोट आया 2021 में इन दो सालों में 36 गड़के वनावरण याने कि इस फॉरेश्ट कवर में 106.03 वर्ग किलोमेटर के व्रिधी दर्ज की गई है आपके वनावरण में परसेंटेज के हिसाफ से 47,000 66,000 और 55,000 पहले में MP 2 में अरुनाचल प्रदैस 3 में है आपका 36 गड़ ठीक अगर हम बात करें छित्रफल के आधार पर सरवाधिक वनचित्र ये आपका रिकॉर्डेट फॉरेस्ट एरिया है ना देखे ये क्या है forest area घोशित किया जाता है तब की बात है जैसे यहाँ पर आप देखेंगे मद्ध प्रदेस का जो forest area है वो वहाँ के government के हिसाप से 94000 के आसपास महराश्ट government के हिसाप से 61000 के आसपास उडिस्या government के हिसाप से आपका 61204 वर किलोमेटर के आसपास और 66000 के हिसाप से है 9816 वर किलोमेटर के आसपास ठीक है लेकिन PSC अपने question में exam में इस data को consider नहीं करता economic survey में दोनो data बताए गया है recorded forest area ही बताए गया है और आपका forest cover ही बताए गया है उसमें क्या लिखा हुआ है कि 36 गड़ जो है मैं आपको economic survey का बता रहा हूँ 36 गड़ जो है ये वनावरण के आधार पर वनावरण के आधार पर देश में तीसरे इस्थान पर है जबकि 1 छेत्र के आधार पर 1 छेत्र के आधार पर 36 गड़ देश में चोथे इस्थान पर है वानिकी वाले chapter के first page के first paragraph में ये line लिखा हुआ है और यहाँ पर जो वन छेत्र बोला जा रहा है ये यही है recorded forest area यानि की government के record के हिसाब से और PST ने एक साल का प्रश्ण पूछा था जिसमें उसने कहा था कि प्रश्ण में क्या था कि 36 गड़ में 36 गड़ ये वन छेत्र के आधार पर देश में कौन से इस्थान पर आता है क्या पूछा था वन छेत्र के आधार पर और उसने answer क्या लिया था तीसरा वनावरण वाला याने की देखिए ये जो है इस आकड़े को आपको नहीं पढ़ना है इकोनामिक सर्वे में दिया जरूर है लेकिन नहीं पढ़ना देखिए यहाँ पेसले मैंने क्लियर मेंशन किया है आपका 36 गड़ लोग सेवा आयोग CGPSC प्रारंबिक परिक्षा में वन छेत्र फोरेस्ट एरिया को प्रमानित माने क्योंकि पहले मैं पढ़ाता था कि वनावरन के आधार पर तीसरे इस्थान पर वन छेत्र के आधार पर चौथे इस्थान पर लेकिन PSC ने पूछ दिया और गड़वड हो गया बाद में फिर बच्चे मेरे उपर हावी हो रहे थे कि सर आपने पढ़ाया ऐसा आपके कारण हमारा एंसर गलत हो गया आपको जो पढ़ाया जाता है वो authentic source सही पढ़ाया जाता है आपको अभी बता रहा हूँ कि वानिकी वाले चेप्टर में वानिकी वाले चेप्टर में आप first paragraph ही पढ़ लीजिए first paragraph में ही आपको मिल जाएगा कि वनावरण के आधार पे तिसरे इस्थान पर और वन खेतर के आधार पे चोथे इस्थान पर लेकिन PST को मनमानी करना हुआ तो वो अपना ही मन का चलाएगा ठीक है चलिए देखिए अगर हम बात करें 36 गड़ में वनावरण वित्रण की वनावरण वित्रण की यानि की एक होता है 38 सघन वन दूसरा होता है सामानने सघन तीसरा होता है खुला वन और ये है आपका कुल देखिए 36 गड़ में अगर हम 38 सघन की बात करें यानि की एकडम dense forest जहां पे पेड़ पौधे काफी पास-पास में आपके रोपित है यानि की उगे हुए है तो हमारे 36 गड़ में 38 सघन वन है 7068 वर का किलोमेटर सामानने सघन यानि की 38 सघन वन है लेकिन 38 कंपरिजन में थोड़े से छटे-छटे दूर दूर पे वो है आपका 32,289 वर का किलोमेटर यह है आपका सामानने सघन वन और थर्ड नमबर पर खुला वन यानि की open forest यानि की आपका जाड़ी टाइप का यह है आपका 16,370 वर किलोमेटर ठीक है अगर प्रश्ण पूछा जाएगा कि निम्न लिखीत में से 36 गड़ में कीस प्रकार का वन का वित्रण सरवाधिक है तो ध्यान दीजिएगा 32,299 वर किलोमेटर के साथ जो है सामानने सघन वन का वित्रण हमारे छट्य गड़ में सरवाधिक है परसेंटेज के हिसाव से पूछा जाए तो 23.87% के साथ भी आपका समान निसगन वन सरवाधिक छेत्र में वित्रित है ठीक है देखिए 55,717 यह जो आपका आकड़ा है यह जो सेटेलाइट व्यू वाला आकड़ा है यानि कि जो फॉरेश्ट रिपोर्ट में जो डाटा मेंशन किया गया है यहाँ पे इन परसेंट को पढ़ना चाहिए पढ़ स पेश हो रहा है अभी जैसे अगर हम बात करें 36 गड़ में टोटल जीलो की संख्या है 28 ठीक है मुख्य मंत्री भुपेश बगल जी के द्वारा 15 अगस्त के यानि के स्वतंतरता दिवस के आउसर पर चार नए जीले की घोशना की गई थी मनेंद्रगड एक सक्ती दूसरा सा सारंगड बिलाईगड ठीक है और एक था आपका मोहिला मानपूर अंबागड चौकी उसके बाद फिर एक नए जीले का घोशना कर दिया गया आपका खैरागड चुई खतान गंड़ई लेकिन अभी तक ये जीले जो है ये बने नहीं है ये अस्तित्त में आये नहीं है ठी लेकिन ये अभी स्रीजित नहीं हुए है ठीक है एक और अधी सुचना जारी होगा इनके गठान से रिलेटेट ठीक है वो बात का मैटर है अभी ध्यान दीजे अगर हम बात करें ऑफिशल तरीके से चतित्रगड में जिलो की संख्याती अठाइस लेकिन ये जो आकड़ा द अगर हम देखे चतिगड में चेत्रगड में चेत्रगड के आधर पर सरवाधिक वनावरन है आपके सर्गूजा में ठीक है सर्गूजा में इस सर्गूजा में आपका बलरामपूर सुरजपूर नहीं बना था ठीक है सेकंड नमबर पर है आपका बीजापूर और थर्ड न बनावरन देखा जाए तो वो है आपका जांजगीर चापा 159 वर किलोमेटर के साथ क्यों क्यों क्योंकि ये पूरा का पूरा का पूरा आपका मैदानी एरिया है अगर प्तिशत के आधर पर हम बात करें तो नारायन पूर के कुल भोगोलिक छेत्रफल में से 81.61% एरिया बना ठीक है तो इसको थोड़ा सा कवर कीजेगा परसेंटेज के आधार पर भी जो न्यूनतम है ये है जांजगीर चापा जांजगीर चापा जो कि कुल भोगोलिक छेत्रफल का 3.93% एरिया यहां पर वनावरन है ठीक है तो यह होगा छेत्रफल के आधार पर प्रतिशत के आध और अरक्षित वर इसा वन जहां पर मानों हस्तां चेप्रणत के प्रति बंधित होता है आधिक जो रिज़र्णक्रेस्ट फंचेत्र है यह जहां पर माना अरक्षित वरन है evening जहां पर दूसरा होता रिजर्ड फॉरेश्ट जहां पर ये भी आपका इस रिजर्ड फॉरेश्ट में भी मानोहस्तचे प्रतिबंदित होता है लेकिन इसमें परमिट प्रणाली आधारित होती है परमिट लेकरके इस वन छेत्र में जाकरके इस वन का उपभोग कर सकते हैं किस प्रका यह भी मानव हस्तचेप प्रतिबंदित रहता है लेकिन पर्मिट ले करके इसमें कुछ मात्रा तक मानव हस्तचेप किया जा सकता है और थर्ड नंबर पर है आपका अवर्गी कृत्वन यानि कि open forest इसमें किसी प्रकार का कोई भी प्रतिबंद नहीं रहता इसमें कोई भी इं ठीक है अगर हम आरक्षित वन की बात करें तो इसके अंतरगत आपके राष्ट्य उद्यान आते है राष्ट्य उद्यान अभ्यारण्य बायोस्फियर रिजर्व ये इसके अंतरगत आते है ठीक है तो यह होता है आपका आरक्षित संरक्षित और आपका अवर्गी कृत्व पर ठीक है परमिट पद्धती पर जो है इसमें थोड़ी बहुत अनुमती दी जाती है और अब वर्गी क्रित वन जो कि सभी के लिए ओपन होते है ठीक इसमें जो है किसी प्रगार कानूनी कोई भी इसमें प्रतिबंध नहीं होता अगर हम दिहान दे तो देखिए आरक्षित वन जो है ये 36 गड़ में कितना है 25,782.17 वर्ग किलोमेटर संदक्षित वन कितना है ये है 24,361.10 वर्ग किलोमेटर और अब वर्गी क्रित वन है आपका 9,954.13 वर्ग किलोमेटर अगर हम overall data की बात करें तो ये total होता है 69,772.40 वर्ग किलोमेटर यही है आपका recorded forest area गॉर्म आपका आरक्षित वन है आरक्षित वन का प्रतिशत है 36 गड़ के कुल recorded forest area का 43.13% area आरक्षित वन है 40.22% area सरक्षित वन है 16.65% area आपका अब वर्गी क्रित वन है ये सभी recorded forest area है ध्यान दीजेगा जो आपका आर्थिक सर्वेक्षन 2021 पबलिश हुआ है उसमें उसके अनुसा जो recorded forest area है वो है 69.772.40 वर्ग किलोमेटर जबकि जो ISFR report आया है उसके हिसाब से है आपका 69.816 वर्ग किलोमेटर तो कोई भी ये मत बोलिएगा कि सर आपके आर्थिक सर्वेक्षन के बुक में ये दिया हुआ है आपके करेंट अफेर के बुक में ये दिया हुआ है ये जो आकड़े है आपको दोनों आकड़े बताते जा रहा हुआ ज्यादा का डिफरेंस नहीं है 69.000 याद करते वह चलिएगा forest report में 69.816 आकड़ा आया है और आपके आर्थिक सर्वेक्षन में 69.772 वर्ग किलोमेटर का डाटा उसमें दिया गया है ठीक है next देखिए next है आपका 36 आप ये वन विकास निगम से भी प्रश्ने पूछे जाते हैं देखिए 36 गड़ राज वन विकास निगम की स्थापना होई मई 2001 में इसका मुख्याला है राइपूर इस 36 गड़ राज वन विकास निगम के अंतरगा टोटल 9 परयोजना मंडल शामील है परयोजना मंडल या कितनी आपके परियोजना वंडल ये 36 गड़ वन विकास निगम के अंतरकत कितनी वन परियोजना मंडल है तो वो है टोटल आपके 9 कौन-कौन से राजनांद गाव, रायपूर, कवीर धाम, कांकेर, अंबिकापूर आपका बिलासपूर, कोरबा, जगड़पूर और रायपूर तो 36 गड़ में जो है आपके परियोजना मंडल की कुल संख्या है नौ अगर और अद्द्योगिक परियोजना मंडल की बात करें आपके उद्योग परपस से, ठीक है उद्योग परपस से अगर वनों का उप्योग किया जा रहा है तो वो आपका उद्योगिक पर्योजना मंडल कहलाता है तो देखिए 36 गड़ में तीन आपके उद्योगिक पर्योजना मंडल है ये भी प्रश्ण आया हुआ है कौन कौन सा है ये है आपका कौरबा, जगडलपूर और रायगाड लाश्ट के तीन अगर देखिए प्रश्ण पूछा जाएगा कि 36 गड़ राज्य वन विकास निगम के अंतरगत कुल कितनी पर्योजना मंडल संचलित है तो नौ पर्योजना मंडल संचलित है इतने की जो स्विक्रिती है ये भारत सरकार के दूरा दी गई है लेकिन वर्तमान में कितनी है वो है आपकी 9 नेक्स्ट है आपका कैमपा योजना अब ये कैमपा योजना क्या है जैसे कि आज के वर्तमान के दौर में हम आधुनिक्ता की और आगे बढ़ रहे है काफी इंडस्ट्राइजेशन हो रहा है बड़े-बड़े उद्योग इस्थापित कर रहे है तो उद्योग इस्थापित करने से कहीं न कहीं हम वनो को छती पहुचा रहे है वनो की कटाई कर रहे है तो यह जो कैमपा योजना है यह फंड प्रोवाइड करता है यह जो आपके वनो के सुधार में किसमें वनो के सुधार में वनो के सुधार में अब वनो का सुधार किस प्रकार से किया जाएगा छती पूर्ती व्रिक्षा रोपन विक्षार उपन करके वनों के विकास वनों की उत्पाधक्ता में विद्धी और वन संबंधित कारी किये जाते हैं आपके इस केमपा योजना के अंतरगर ठीक है अब ये केमपा योजना का फुल फॉर्म क्या है देखिए C-A-M-P-A कयंपा, आपकेंपा, चपेंपा, चंपंपेंजरीए आपоворस्टेशन चंपेंब, चंपेंजरीएपर अफॉर्सिय airl 조ब, चंपेंपा, चंपेंजान, आपकेंगेज्टान, पनीच हे आपनों की ताफिसार पर कह से आपकेंजरीए झापनेजरीए और अफॉर्सुर fund management planning a forestation fund management planning authority ये जो है camper योजना का full form है इसमें जो है वनो के सुधार के लिए fund provide होते है ठीक है camper योजना के अंतरकत 7 one bundle 7 one bundle शाविल है कौन कौन से केशकाल, धमतरी, कोरबा, कटगोरा, धरम जैगर, बलरामपुर, सर्गुजा में 1400 hectare 6 रफल में MPCA इस्थापित किया जा रहा है बस आपको याद रखना है डिरेक्ट प्रशन पूछा जाता है एक प्रशन बन सकता है कि आपका camper योजना का full form क्या है compensatory afforestation fund management fund management and planning authority और इसके अंतरकत कुल कितने one bundle आ रहा है, इसके अंतरकत क्या होता है, generally जैसे कि अगर आप देखेंगे कि अकसर आपको news में सुनने के लिए मिलता है जो आपका हाथी जो है, ये माना बस हाटों में घुज गया लोगों के घर तोड़ दिये, किसी व्यक्ति को कुचल करके हाथी मार दिये, ठीक है जैसे कि अगर जन हानी हो रही है, किसी व्यक्ति की मृत्य हो जाती है, अगर किसी जानवर के चकर में, वन्य जीव के चकर में तो उसमें 6 लाख रुपए की छती पूर्ती सहायता राशी दी जाती है, अगर आपका इस्थाई अपंगता होता है, यानि कि शेर ने आक्रमन किया और उसके बाद जो है किसी व्यक्ति का पैर काटना पड़ गया यानि कि वो इस्थाई अपंग हो गया तो उस कंडिशन में दो लाख रुपे की सहायता राशी दी जाती है अगर जन घायल हुए अगर जंगली जानवर ने हमला किया और उसमें कोई व्य हमारे 36 सरकार के द्वारा आपके 65 प्रकार के लगूव अनुपज की खरीती समर्थन मुल्य पर की जा रही है अभी 65 प्रकार के कौन-कौन सा लगूव अनुपज है उसके एक प्रॉपर लिष्ट आपके economic survey के book में और current affair के book में आपको देखने के लिए मिल जाएगा वैसे इसको हम यहां पे discuss नहीं कर सकते, बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा, ठीक है, पैसट कोई एकादी लगू वनुपज का नाम दे दिया, और उसका समर्थन मुल्य पूछ सकता है, लेकिन पैसट के पैसट को यहां पे बता पाना पॉसिबल नहीं है, भारास सरकार के द्व बोरा क्या है, ध्यान दीजेगा, प्रती मानक बोरा, यह जो तेंदू पत्ता का, यह जो प्रती मानक बोरा होता है, एक मानक बोरे में 50,000 तेंदू पत्ते रखे जाते है, प्यस्ती के द्वारा पूछा गया दो बार का प्रश्न है, ध्यान दीजेगा, तेंदू पत्ते के एक मानक बोरे में किते तेंदूपत्य रखे जा सकते है टोटल आपके 50,000 तेंदूपत्य रखे जा सकते है उत्पादन के अगर हम बात करें तो वित्तिवरशी 2021-22 में 13.06 लाख मानक बोरा तेंदूपत्य का संग्रहन हुआ जिसका कुल मुल्य था 768.24 लाथ इसका कुल मुल्य था विशेश एक तेंदूपत्य की मानक बोरे में आपके 50,000 तेंदूपत्य रखे जाते है इस फैक्ट को याद रखना है पुनर गठित राष्ट्रिय बास मिशन योजना ये जो आपका राष्ट्रिय बास मिशन योजना है गैरवन सरकारी एवं नीजी भुमी में बास का छेत्र विस्तार कर क्रिशको के छेत्र में उत्पादित बास का बहतर मुल्य पर समवर्धन कारे तथा उत्पादित बास को लंबे समय तक सुरक्षित रखना बास के आर्थिक एवं बानिजिक उप्योग की संभावना को बढ़ावा देखना देखे पहले क्या होता था कि जो बास को जो उत्पादन है ये आम इंसान या कोई किसान नहीं कर सकते थे उसके लिए गवर्मेंट से ऑफिशल पर्मिशन लेना होता था लेकिन सरकार ने क्या किया किसानों की आयम वृद्धी करने के लिए अब जो है किसान गैरवन सरकारी याने कि अपने सोयं की नीजी भुमी पर भी बास का उत्पादन कर सकते है और इसका आर्थिक और वारिजिक तोर पर इसका उपयोग भी कर सकते है थीक है याने कि इसके बेस सकते है हमारे 36 गड़ में इस राश्ट्य बास मिशन के अंतरग है इस राष्ट्य बास मिशन के अंतरगत ठीक है इन्पोर्टेंट है याद रखना है अब कुछ इन्पोर्टेंट फैक्ट के अगर हम बात करें वित्तिय वर्ष्ट दो हजार इकीस बाइस में वानिकी छेत्र का इस्थीर मुल्य पर सकल राज घरेलू उत्पाद में प्रतीशत की वृद्धी दर्ज की गई सेकेंड नंबर पर राष्ट्री आयूश मिशन के अंतरगत पांच और सदिये पौधे क्रमसह इस्टीविया सर्पगंधा एलोरा वच और सतावर का क्रिशी करण किया गया है यानि कि यह जो है आपके राष्ट्री आयूश मिशन के अंतरगत कितने पौधे का क्रिशी करण किया गया है तो कितने है पांच एक प्रश्ण पूछेगा कि राष्ट्री आयूश मिशन के अंतरगत आपके क्रिशी करण किया गया है निम्ने में से कौन सा एक शामिल नहीं है इस्टीविया सर्पगंधा एलोरा और एकादी कोई जो है किसी अन्य औशदी पौधे का नाम देदेगा तो ऐसे प्रशन इससे बन सकता है औशदी पौधे यानि कि जिसमें रोग प्रतिरोधक छमता होती है ठीक है जिनमें जो है आपके रोग प्रतिरोधक छमता होती है उन्हें औशदी पौधे कहा जाता है एक नेक्स्ट है 36 गड़ राज्य औशधी पादप बोर्ड की स्थापना कब हुई 28 जुलाई 2004 को इस 36 गड़ राज्य औशधी पादप बोर्ड की स्थापना हुई यह है कुछ important fact अब कुछ miscellaneous है उस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं देखिए ध्यान समझेगा देखिए एक आपका प्रेश्ण पुछा जाता है कि 36 गड़ को हरवलिष्टेट कब घोशित किया गया ठीक है 36 गड़ जो राज्य है इसे हरवलिष्टेट हरवलिष्टेट कब घोशित किया गया 36 गड़को, तो ध्यान दिजेगा 36 गड़को हरबल इसोट किया गया था 4 जूलाई 4 जूलाई 2001 4 जूलाई 2001 को 36 गड़को हरबल इसोट किया गया ठीक है, इनपोर्टेंट है, इसे विया Jesus रखना है और 36 गड़ में जो है टोटल, आपकी 14 14 14 हर्बल गार्डन है 14 हर्बल गार्डन जहां पर आशधी वाले पौधों का आशधी आशधी वाले पौधों का संरक्षन एवं समवर्धन किया जा रहा है समवर्धन किया जा रहा है ठीक है तो प्रश्न पूछा जाएगा कि 36 गड़ राज्य को हर्बल इस्टेट कब घोसित किया गया 4 जुलाई 2001 को 36 गड़ राज्य को हर्बल इस्टेट घोसित किया गया दूसरा 36 गड़ में जो है टोटल आपके 14 हर्बल गार्डन है ठीक है टोटल जो है आपके 14 हर्बल गार्डन है जिसमें आपके औशदी वाले पौधे, औशदी वाले पौधों का मतलब क्या होता है, जिनमें रोग प्रती रोधक छमता होती है, ठीक है, रोग प्रती रोधक छमता होती है, जैसे कि अपने पिछले स्लाइड में पढ़ा था, ठीक है, जो आपके सर्पगंधा है, सर्पगं पादप बोर्ड 36 गड़ में औशदी पादप बोर्ड का गठन हुआ था आपका 28 जुलाई ठीक है औशदी पादप बोर्ड का गठन हुआ था आपका 28 जुलाई 2004 को 2004 को इसका नाम परिवर्तित करके रख दिया गया है 36 गड़ राज्य आदिवासी ठीक है? इसका नाम परिवर्तित करके रख दिया गया है आपका च्छतिस गड़ राज्य आदिवासी इस्थानिय परंपरा इस्थानिय स्वास्थ परंपरा एवं औशधी पादप बोर्ड अशधी पादप बोर्ड हरबल इस्टेट घोशित किये जाने के तीन साल बाद आपके च्छतिस गड़ में औशधी पादप बोर्ड का गठन किया गया है हमारे प्रदेश में UNDP के अंतरगत टोटल साथ औशधी पाधे टोटल साथ औशधी पाधों का संरक्षन किया जा रहा है अब ये औशधी पाधे कौन-कौन से है वो आप लोग के लिए इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन एक बार का प्रश्न बना था कि हमारे प्रदेश में UNDP योजना के अंतरगत कुल कितने औशधी पाधों का संरक्षन किया जा रहा है तो टोटल साथ औशधी पाधों का संरक् प्रदेश में जो है आपके UNDP के अंतरगत टोटल साथ औशधी पाधों का जो है आपका संरक्षन पौदा संरक्षन छेतर है जो है UNDP के अंतरगत टोटल साथ आपके औशधी पाधा संरक्षित छेतर है ठीक है औशधी पाधा संरक्षित छेतर है टोटल साथ औशधी पाधे संरक्षित छेतर है तो इतने सारे फैक्ट याद रखने है आपको वानिकी के अंतरगत आज के लिए इतना ही किसी पर अगर डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा लाइक और शेर जरू कीजेगा धन्यवाद